प्रेंट्स वेल्कम बैक टो मैं चैनल इन आलमेजिंग टिप्स अकर आप भी अनेकों तरह की बीमारियों से जूज रहे हैं या आपके सरी में अनेकों तरह की बीमारिया हमेसा उत्पन होती रहती हैं जैसे की अपका ४ी बढ़ गया हो हाई ब्लड़ परलद से की समस्या है और अनिद्रा आदा सक्ती आपका कमई जोड हो गया या इसकीं से प्रीलेटड कोई प्रबलम है हैं क्योंकि एग बहुत की होने मिल जाएगा और चीज आपके सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फायदमंद होती है तो वीडियो में सब कुछ डीटेल से बताने वाली हूं इससे पहले आपके रिक्वेस्ट है कि अगर आपको थोड़ी भी यूच्फुल लगे इंफर्मेट्व लगे तो प्लीज इस वीडि किसी प्रकार की बिमारी क्यों नहीं हो अलसी ठीक करने का काम करता है इसमें बहुत सारे निट्रेंट्स पोसक्त तुपाया जाते हैं जो कि आपके सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फायदमंद होते हैं तो इस वीडियो में पूरे डीडियल से आपको बताने वाली हूं कि स सही तरी का पता होना बहुत ही जरूरी होता है नहीं तो इसके लाब होने का बजाए आपको नुक्सान भी हो सकते हैं तो सबसे पहले मैं बात करती हूं कि अलसी में कितने सारे वीटामिन और ओमेगा 3 fatty acid बहुत ही ज़्यादा मातरां पाया जाता है जो कि आपके दिल और द प्रिचे 6 डीवा आपके अलसी का पर्यूब करते हैं तो अब मैं आपको बताते हो फ्रेंड्स की आलसी कहाने का क्या किया हो सकते हैं कि चृटकारा बलगा पा सकते हैं सबसे पहला बेनी फीट है कि एनरजी बुष्टर की तरह काम करता है अगर आपको कमजोरी थकान की समस्या हमें सब बनी रहती है आप कोई भी काम करने का बाद ठक जाते हैं तो आप भूनी हुई LC का सेवन करना सुरू कर दीजे क्योंकि भूनी हुई LC में प्रोटीन की मात्र जादा होती है जिससरे आपको कमजोरी थकान की समस्या बिलकुल ही दूर हो जाती है तो आप भून कर इसका परोग कर सकते हैं चाहें तो आप सबजी में डाल कर या ब्रेडिया सेंडु cellular कर आप इसका परोग कर सकते हैं तो इस तरीके सक्राइश कर आप भूनी हुई LC का प आपका कोलेस्टराल लेबल कम होने लगेगा नियांतीत करने में मदध मीलेगी और जब को कीव बिच का बेड़ने लगता है कि दिल इसी के बीच को भूने के डालेक्टली एक सुभार साम कर शकते और चाहे तो आप ऐसी मिच को भून कर पाड़ फवर में भी उज़ कर सकते ह तो इस तरीके साब परियोग करेंगे तो आपका कोलेस्टरल लेबन नियनतित रहेगा इसका थर्ड बेनी फीट है कि आपके वेट लॉस में काफी मददगार होता है अगर आप बढ़ती हुए वजन से काफी परिसान है और मटापा को कॉम करना चाहते हैं तो आप भूने हु करने में मदद करेंगी तो इसलिए आपको भौजन करने के बाद आपको अलसी के बीज का सेवन करना है आप इसे चबाचाब कर खा सकते हैं या पाल डॉफ हम में भी यूज कर सकते हैं इसका फॉर्थ में रिपीट है कि आपके हाई बीपी को कांट्रोल करने का काम करता है और मैं आपको बता दू तो ब्लड पेसर की समस्या से चुटकाया दिलाने में अलसी का जो बीज है रामबाड इलाज माना जाता है तो जो बीपी की समस्या से परिसान रहते हैं या बीपी की मेडिसिन खाते रहते हैं उन्हें अलसी के बीज का सेवन जरू से जरू करना चा करते हैं और बहुत ही हिएकिव होता है जिसके आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं इसे भून कर डार्टली चबा चबा कर कि इसका है कि आपको कुण की समस्या से अक्सर लोग परिसान राते हैं ऐसे मयों के तो को कप्स की समस्का से छुटकारा मिल जाता है इसका सिक्स मेनिफिटर है कि यह ब्रेइन बुष्टर की तरह काम करता है अगर आप अपनी अदास सक्ति को बढ़ाना चाहते हैं तो आप अलसी के बीजों को भून कर इसका सेवन करना सुरू कर दीजिए आप इसे डाल चाओन मे मतंज़ा है और दिमाग को थेज़ करता है इसलिए अगर आप इसका प्रहूग करते हैं तो इस से आपके सोचने और समझने की सकती जो है बढ़ने लगती है तो अलसी का प्रियुक्त बहूं कर या डिरेक्ट लीए इसे बहुन कर कच्छे फोर्म में या पाड़ो फॉर्म म में मदद करता है दरसल फ्रेंड से इसमें पाया जाने वाला ओमेगा फैटी एसीड आपके बालों के रोम और त्वचा की को सिकाव को परियाप्त मात्रा में पोसर प्रदान करके और मुक्त कण को नियंतित करके उनकी गुड़ मत्ता में सुधार करने में मदद करता है और य इसका लाश्ट और एट बेनिफीट है कि आपकी नीद को बहतर बनाने में काफी मदद करता है अगर आप अनिद्रा की समस्या से परिसान रहते हैं रात को आपको अच्छे तरीके से नीद नहीं आपाती आप जगे रह जाते हैं तो आप भूनी वी अलजी का प्रियों करना दरसल फ्रेंड्स ये जो है सेरोटोनीन हर्मोन के प्रोडक्शन को बढ़ावा देती है जो की नीद को भी नियमीध करने के लिए जरूरी होता है इसके अलवा इसमें मैंगनीसियम भी होता है जो कि आपके तनाख को कम करके नीद को बहतर बनाने का काम करता है तो आप अनी प्रश्चे का प्रवून कर किजिए कि कच्छे फर्म में कोई भी यूज नहीं करता है अल्सी को आप भून लीजिए हलका सरोष्ट करना है उसके बाद आपको क्या करना है आप इसे डारेक्ली चबा चबा कर खा सकते हैं क्योंकि बूनी जो जो अल्सी बहुत ही टेश्टी ल हख लिजिए और फिर इस परड़ का परॉज हैं दूद के साथ कर सकते हैं दाल सब्जी जीसके साथ परूओ कर्ना चाहें कर सकते हैं लेकिन आप इसका परुद की जीन को पाचन से च्छोड़ी समस्या होती है वह इस तरीके से परियोग ए तुनको काफी लाब मिलेगा और करम गर्मी के मौस्तास में सी कभी का परacles असानी से कर तो दही में की ंप्विश कर दो confirmingім स्वड़क नहीं अब कुछ बता दिया है कि और इस सी की थी आपon के सब्सक्राइब कर yourself तो आज से ही आप पालसी के बीच का सेवन करना सुरू कर दीजिए आपको बहुत सारे हेल्थ मेरिफेट्स मिलेंगे आपको हमारी वीडियो काफी उच्पूल और इंफरमेटिव लगी होगी तो प्लेज इस वीडियो को लाइक किजेगा जादा सेर किजेगा और ऐसे और भी झालसी के बीच्पूल और इंफरमेटिव लगी होगी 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 ह झाल झाल